नमस्कार, मैं सह संपादक सविता एंटी करप्शन न्यूज़ से आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। मैं मौजूद हूँ कानपुर शहर के कानपुर के पुलिस आयुक्त कमिश्नर ऑफिस में। जैसा कि योगी सरकार दावा करती है कि महीला सशक्तिकरण के द्वारा महिलाओं को न्याय दिलाया जाए, महिलाओं की सुनी जाए, लेकिन यहाँ पर अगर धरातल पे आते हैं और उसकी जानकारी करते हैं तो यहाँ पर कुछ और ही बात निकलती है। इस मुहिम में हमारे बीच में एक ऐसा प्रकरण है, आइए उनसे हम जानते हैं इनके साथ क्या अ, बहुत से अ, क्या इनके साथ मानहानि हुई, क्या इनको इनके खिलाफ बहुत सी चीज़ों में इनके खिलाफ अ, इनके दिक्कतों का सामना करना पड़ा। आइए इन्हीं से हम जानते हैं। जी, आपका नाम और क्या प्रकरण आपका है?
मैं अंकिता द्विवेदी हूँ, मैं विष्णुपुरी में रहती हूँ। मेरे इन लॉज जो कि मेरे बाबा जो थे DSP थे कानपुर के, उनका बड़ा नेम प्लेट लगा हुआ है बाहर, तो पुलिस कोई कार्रवाई नहीं करती है। मेरी सारी विवेचना में एफआर लगा देती है। मैं सौ एप्लीकेशन यहाँ से महिला आयोग तक दे चुकी हूँ, कोई सुनवाई नहीं हो रही है। जहाँ मैं जॉब पकड़ती हूँ मेरी जॉब छुड़वा देते हैं। मेरी मदर इन लॉ क्रिमिनल है और सेकेंड मैरिज करी है उन्होंने मेरे फादर इन लॉ से।
क्या नाम है?
उनका नाम है मंजू सिंह और मेरे फादर जो है वो उमेश सिंह नाम है उनका, और मेरे हस्बैंड जो असीम सिंह नाम, ये सब पूरा क्रिमिनल फैमिली है।
जी।
और इन्होंने हमारा पूरा दहेज का सामान भी चोरी करके गायब कर दिया है। और मैं बहुत परेशान हूँ, मुझे बिल्कुल न्याय नहीं मिल रहा है। मैं इतनी बिल्कुल डिप्रेशन में हूँ इस समय और अपना ट्रीटमेंट करा रही हूँ।
आप न्याय के लिए कौन से थाने गए थे?
मैं नवाबगंज थाने में हमारे दो मुकदमे चल भी रहे हैं और हमारा एक लंबित है। और उस पर क्या होता है, जब मैं एप्लीकेशन देती हूँ तो एफ लगा दी जाती है और कई बार तो मुझे थाने से भी भगा दिया गया, कोई सुनवाई नहीं होती है।
कोई सुनवाई नहीं हुई? आप यहाँ पर पुलिस आयुक्त ऑफिस में आई हैं।
हाँ, मैं सीपी साहब के पास आई हूँ उनसे गुहार लगाने के लिए कि मुझे न्याय दिया जाए, क्योंकि मैं सात साल से कुछ नहीं कर रही हूँ। मैं हैंड टू माउथ हूँ, मैं भूखों मर रही हूँ। मेरे ऊपर बहुत ज़्यादा कर्जा हो गया है, मैं उसको कैसे पे करूँ? अब लोग मुझे मेरे ऊपर दबाव बनाते हैं पैसे देने के लिए, मैं क्या करूँ, मैं कहाँ जाऊँ?
तो यहाँ की कमिश्नर से आपको क्या आश्वासन मिला है?
उनका पहले भी वो लिख चुके हैं, सर बहुत अच्छे हैं, जो बड़े अधिकारी हैं वो अच्छे हैं, सुनते हैं, लेकिन छोटे स्तर पर जो सब इंस्पेक्टर एंड ऑल है वो नहीं ध्यान देते हैं। और मैं बहुत परेशान हो चुकी हूँ इस चीज़ को लेके। और मेरे फादर कैंसर पेशेंट है, सेवेंटी फाइव ईयर ओल्ड है, मैं उनके ऊपर डिपेंड होकर रह रही हूँ। मैं जहाँ जॉब के लिए जाती हूँ, मेरी मदर इन लॉ लोग जाके वहाँ मेरे कैरेक्टर सर्टिफिकेट बना के झूठे झूठे मुझे जॉब से भी निकलवा देते हैं।
तो करेक्टर उनके पास सबूत होगा तभी तो बदनाम कर रहे हैं।
कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, वो बस मेरा उनसे डिस्प्यूट चल रहा है इतनी बात को लेकर।
या ये कैसे माना जाए कि आप जो बातें कह रही हैं वो बिल्कुल सच होंगी?
अरे तो मैं क्यों आ रही हूँ यहाँ पे? आपको मेरा चेहरा देख के नहीं लग रहा है कि मैं कितनी टॉर्चर हो चुकी हूँ ऑलरेडी?
क्या आपने जो अपनी समस्या है या आप निजी थानों में गई, क्या क्या आपने विवेचना लिखवाई, क्या पुलिस से आपको क्या आश्वासन मिला वहाँ पे?
हाँ। हाँ, पुलिस जो इंस्पेक्टर साहब है बहुत अच्छे हैं, लेकिन विवेचक हैं वो जो गड़बड़ कर देते हैं।
विवेचक का नाम बता सकती हैं?
विवेचक का नाम मैं नहीं बताऊंगी देखिए इस प्लेटफॉर्म पर, लेकिन मेरी उनसे थोड़ी सी अनबन भी हुई है चीज़ों को लेके और I am not happy with this.
आप देख रहे हैं कि जब एक न्याय लेने जाती है एक महिला निजी थानों में,
एक बात और बोलूँगी, मैं पढ़ी लिखी हूँ थोड़ी बहुत, जब मेरे संग ये हो रहा है तो जो बताइए बिल्कुल नहीं पढ़ी लिखी है, बिल्कुल टिपिकल हाउस वाइफ, उनके संग क्या होता होगा।
आपको न्याय नहीं मिलता है तो अगला स्टेप आपका क्या होगा?
यहाँ आने के बाद न्याय नहीं मिलता है तो मैं योगी जी के पास जाऊंगी, जो कि मैं दो महीने से प्रयासरत हूँ, लेकिन यहाँ से मुझे लगातार आश्वासन मिलते जा रहे हैं, कोई काम नहीं हो रहा है। और अगर यहाँ से मुझे न्याय नहीं मिलता है तो अब मैं इमीडिएटली योगी जी के पास जाऊँगी, उनसे अपनी बात को बोलूँगी कि बताइए मैं क्या करूँ, या तो मैं सुसाइड कर लूँ, या तो मैं ये जो मेरे ऊपर इतना दबाव पड़ रहा है सब तरफ से, मैं इनका मैं कैसे जीऊँ, मैं मुझे जीने का अधिकार नहीं है क्या? महीला सशक्तिकरण की बातें होती हैं, लेकिन जीने का अधिकार महिलाओं को नहीं दिया जाता है। कहीं ना कहीं से समाज
आपकी गुहार हम कोशिश करेंगे कि यहाँ के आला अधिकारियों से योगी आदित्यनाथ तक पहुँचाएं ताकि आपको न्याय मिले। आप क्या योगी आदित्यनाथ जी को संदेश देना चाहेंगे अपने इस पीड़ित अवस्था में?
भाई सरकार इतने अच्छे काम कर रही है बहुत सारी दिशाओं में, महिला सशक्तिकरण के लिए भी बहुत सारे काम किए जा रहे हैं, लेकिन जो काम वहाँ से अलाउ मतलब सैंक्शन हो रहे हैं वो हो रहे हैं कि नहीं हो रहे, इसकी जानकारी तो सर को लेनी चाहिए ना। जो बड़े आला अधिकारी हैं उनको ये देखना चाहिए कि धरातल पे जो जहाँ से सैंक्शन हो रहा है कैबिनेट से या सेक्रेटरीट से या योगी जी के जो नियम बनाए जा रहे हैं उसका पालन हो रहा है, नीचे नीचे स्तर पर कर्मचारी कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं सर।
क्या है सच्चाई? क्या दूसरी पार्टी से उन्होंने सुविधा शुल्क ली है कि क्या इनके कुछ गलतियां हैं? तो आइए हम बहुत सी बातों को हम आपको ही रूबरू कराएंगे। जब तक हमारे साथ जुड़े राष्ट्रीय खबरों से, मैं सह संपादक Aditya Savita, anti corruption news के साथ। जय हिंद, जय भारत।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बने रहें हमारे साथ।